इस्टी में सबसे एडवांस लेंब्स है मैं आपको चला के दिखाऊंगा जी दिन में भी मलब रात में तो ऐसा दिन निकाल देते हैं कि अच्छी रोशनी है जी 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 तर्टर्स की हर डाइसो गंटे पर सर्वीस कराने के लिए कम भी पहुती जी यह जो ट्रेक् बनाने लग रहे हैं वाई ओ आज की वीडियो पचास पिचेतर इट्रेक्टर वाई जोंडीर कंपनी का ट्रेक्टर है जो की शेयर डिया इंजन के साथ में हैं वाई तो आज आपको पूरी जानकरी देंगे इस ट्रेक्टर के बारे में वाई साब बढ़ी अभी आप इंट्रोडेक्शन करवाद हो जी सभी किसान भाईयों को मेरा नमस्कार मेरा नाम अंकुरोगरवाल है जी और मैं अंकुरोटो मॉबाइल बिवानी अर्याना से बात कर रहा हूं जी और आज आप सभी के लिए जी जी मैं जॉंडियर का टम 4 इंजन वाला ट्रेक्टर पचा सब जैसे कि शेयर डिया इंजन ट्रेक्टर सभी कंपणियों ने अपने अपने बना दिये हैं कोई काम्याब भी हो गया कोई काम्याब नहीं है कई किसानों ने लिए भी है प्रेसान भी है तो कहीं ऐसा नहीं है बई किसान इसको ले और प्रेसानों ऐसा तो नहीं है सर जैस कि मेरे पीचे देख घर हमारे यह तक्रीबां पेड़ दो सालों से आपके हर्याना में चल रहे हैं सिरसा में तोहान है किसान के पाश पास it यह ट्रेक्टर मार्केट में जाड़े जी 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 तो कि भी किसी किसान भाईयों को दिक्कत नहीं होने जी सर तो सर ऐसा क्या हुआ जो कंपनियों ने शेयर डिया इंजन बनाना पड़ गाए सर यह बनाने का कारण है भारत सरकार ने जी साथ भी नियम निकाला है जी के 50 HP से उ जो भी पॉलुशन लेवल जो एमिशन नॉर्म होते हैं अच्छा जी उसको कंट्रोल करने के लिए तो अभी जो आप मेरे पिछे ट्रेक्टर देख रहे हो तर्म 4 का इसके अंदर जो अपने पॉलुटेंट्स जो आच कल हम बात करते हैं नियूज में भी सुनते हैं जी और नाइट्रोजन ओक्साइड नॉक्स जिसको वोलते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए इंजन बनाए गया है और यह सभी कंपनियों के उपर नियम लागू है जी के 50 HP से उपर जित्ते भी ट्रेक्टर बनाए जाएंगे वह टंफ और इंजन बनाए जी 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 तो सर इस ट पुशी हो रही है कि इस ट्रेक्टर का मेंटेनेंस पहले वाले ट्रेक्टरों से कम हो गया जो पहले जो ट्रेक्टर आते थे उन से कम हो गया पहले वाले ट्रेक्टर की हर 200 गंटे पे सर्विस कराने के लिए कंपनी बहुती थी यह जो ट्रेक्टर है इनका सर्विस रही आता था तो जो इसका और जो पहले तेल आता था उसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं है बड़ाई रीजनेबल डाइसो तीन सो रुपे का डिफरेंस है जी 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 तो उससे आप यह लगा लो कि कस्टमर का जो इंटरवल है जी डबल हो गया तो सर इसके अंदर क्या-क्या बदलाव किये हैं पिछेतर जैसे कि फिचेतर हैं अच्छा जी अच्छा वैसे मंगवा है आपने जी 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 यह देखो बाई मैं दिखा देता हूं ओर विल ड्राइव ट्रेक्टर है वह जी सर यह जैसे शुरू में लुक की बात करते हैं तो इसका आप देखोगे लुक प जो ट्रेक्टर इंड़स्ट्री में सबसे एडवांस लेंब्स है मैं आपको चला के दिखाऊंगा जी दिन में भी मलब रात में तो इसा दिन निकाल दते हैं अच्छी रोशनी है जी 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 इसे साइड लोस दी हैं पुड़े जी चेंज करे हैं जिससे जो इंजन को अ सब्सक्राइब आपके जो यह हावर उपने के लिए गाड़ है यह हीट गाड़ यह सारे चेंज इसके डिजाइब हो गया है यह तो कुछ बेसिक जो जो जुटा से आपको यह पहले भी तरह शो फोल पर दिखाता हूं जी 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 जांडियर जैसे आ यह आपके पूरा जांडियर का मैं कह सकता हूं हिंदुस्तान में टम 4 का काफी एडवांस इंजन है इसके अंदर आप देख सकते हो कि पहले यहां पर पंप आया करता तो पंप हट गया है अब यहां पर यह पंप है बेसिकली जी जी और इसके पीछे एक लाइन है जिसको है प प्रेशर कोमन अधर प्रेशर मेंटेन करना और यह देखी आप इंजेक्टर लगे हों है उसके उपर नलकी गही हो इंजेक्टर की इंजेक्टर्स हैं जिसको यहां पर एक शीयू है कंप्पूर सकते हैं वह कंट्रोल करता है जी और जिस भी पिष्टन को जितना तेल चाहि जी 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 इसके साथ साथ इसके अंदर EGR दिया है जी EGR अच्छा जी ठीक है इसका बेसिकली फंक्षन एक्जोस्ट गैसी सर्कुलेशन का होता है जैसे कि आप जानते हो के ट्रेक्टरों के अंदर जी कम्पणी ने एर फिल्टर दे रख दे रख एजिसे हावा यता जिसमें और तो यह ज्याथ हसे जादा हवा करता चुछ क्रुलेटक सर्कुलेश करता आप रह में इसके अंदर इंज्ञें ज़िए जौ और और इसके अंदर आप देखोगे यहां कि तो अभी एक जाली देदी है यहां पे अच्छा यह जाली यह तो अलग है सर सहाइद किसी ट्रेक्टर में नहीं इन आ रहा हूं यू जैसे कि मैं एक तो सेरीडी इंजिन तोप मोटल ट्रेक्टर जाली देदी गी यह आप जैसे पहले राता था जी इनकी में जाता है यह फार्ड वह आते पर यह आते अच्छा जी जो पिछे का जो तेल होता है ब्रेक का गेर का उसको भी ठंडा करके वापसी बेशते हैं अच्छा ये इसके अंदर मेरे सीचर जो है इसके साथ साथ यहां पर आप देखोगे तो यह पहले एग्जोस्ट पाइप जो होता था वो सिधा उपर से हैडगास के उप कैना है तो एसके वह प्तराइब करती है यह कि छी सर्थ और मोबिल कुलर भी आप आते हैं जितने भी टेल हैं डीजल मूबिल ट्रांस्मिशन सभी के लिए इस ट्रक्टर के अंदर कूलर है और इसके अंदर एक यह दॉक्स फिल्टर दिया है जो बेसिकले 15 साल तक इसकी उमर के जाती है जैसे कि यह त्रबो वड़ा इंक ट्रक्टर है सर साथ है तर्बो प्रेटर के अंदर कंपनी विटेट होगी जो जो आटीर की अधी है यह तो पीयर गेर और एक गेर प्रव बरा चाल आगेगी चार चाल पिछे की जिए और एक जो पहले आते थे जैसे कि आप यहां पे भी देख सकते हैं और लिफ्ट प्रो है इसके बारे में भी मैं अभी आपको पिछे सरी यह तो मैंने पहली बर सुना है यह यह नहीं टेक्नलोजी अभी जोंडियर में है यह यह बेसिकली क्या है कि जो आपकी लिफ्टिंग कैपैसिटी उसको बढ़ाया गया है जैसे कि आज किसान आदूनिक किसी इंत्र इस्तमाल करने लगा है तो सुपर सीडर है जैसे कि और भारी-बारी इंप्लिमेंट या कई बार प्टैटो उसके अंदर जो प्लैंटर वगेरा यूज करते हैं वो काफी हैवी हो जो नॉर्मल ट्रेक्टर की जो 2,000 kg की लिफ्ट कैपैसिटी है उससे उठनी पाते दन्से तो पुस्चीज को इंप्रूब करने के लिए लिए लिफ्ट प्लो ट्रेक्टर आगे है जिसके अंदर लिफ्टिंग कैपैसिटी है वो 1,500 kg की हो गई है जिससे किसान अपने क्रि अजैंट है वह भी आप देख रहे हो पूरा डिष्टल और काफी eines met상을 कर दिया है जिज्टीके इंदर स्टेंडर और एकनोंी अच्छा दो मोड के साथ यह हाथ किरे से इकनोंी मॉड यह स्टेंडर्न मोड यह इसकी हाथ कीरे से जिसक्टर देंट की hp 75 उसपावर और एकनोमी मोट जब मालों किसान को कोई हलका काम करना है जी जी या खेट से घर जाना है तो ये 57 HP का ट्रेक्टर हो जाएगा उसे फ्यूल की भी बचत होगी है तेल की बचत होगी किसान की और उसका मतलब जो वेर्फ टेल लगता था वो नहीं लगेगा और इस ट्रेक्टर के अ अच्छा आप यहां पर एक बड़ दिखा सकते हो यह अभी यह देदिया है इंडिगेटर जैसे गाड़ीयों में आपका है ना जी जी यह देखिए गाड़ी में इंडिगेटर हो गया यह लाइट का हो गया जी मैं कमार इसकी लाइट दिखा दे तो ओन करना सर यह अच्छान के लिए होगे है बैच के अराम से काम इसके उपर करते है यह पहले यह पर ओपन आया करता इसको पुरा डगदी है यह जैसे आप देख रहे हो फोर वील ड्राइव ट्रेक्टर है तो यह फोर वील ड्राइव गाइस का लीवर है अच्छा पर पूल करेंगे तो ट्रेक्टर के अधर के आपके लिवर हैं ईजू के इफटर में ट्राइब प्लस में यह जैसे कि आप देख रहे हो gear pro series का ट्रेक्टर है पार्किंग इसकी यहाँ पर ही है इसी के अंदर handbrake लग गया है इन ट्रेक्टर के अंदर आप देख रहे हो यह EQRL आता है lift को उठाने और गिराने के लिए यह उठाने के लिए इलेक्ट्रोनिक लिए lift को पेंट् यह दिखा देता हूं भाई वहां से बंद है यह बंद होगी इससे किसान अपना घर जाता है तो उसको आगे रास्ता देखने में है ज्वेक अच्छा फीचर है जो यह की सीट है आम रेस्ट के साथ में आती है अच्छा जी टॉप मॉडल की और इसमें सीट बेल्ट भी है काफी एडवांस टेक्टर है सीट मेंट के साथ जिजिजए रॉक्स इंदर लागा है जी जो की स्टेंडर सेफ्टी का इसका उदर आएगा जी जी अठारा चार तीस का इसका पिछले वाला टारे बारा चार चार चोरिश के अश्के आगया वाले अच्छा जो तायर साइज तो बढ़ा दिया साइट पिछटर वाली लिफ्टे यहां से भी किसान इसमें यहां से और एक जो जो जी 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 यह पहले 68 लिटर्स में आता था भी 71 लिटर्स का फूल ते बढ़ा दिया है जी जी जाओ उसके अंदर फूल टैंक अबस्की जी जी बढ़ा रहे हैं बाकि आप देख सकते हो ट्रेक्टर की बनावत और टेकनोलोजी तर एक बार इसको चला करके और दिखाओ दो इसकी साउंड दिखाओ सर इसकी साउंड भी दिखाओ सर जी जी सर अरे इसका यह स्टेर यह देखो भाई है कि सर बंद कर दो इसको कर दो बंद तो पहले वाड़ों से तो इसकी साउंड पहले वाले से साउंड भी कम है वाइब्रेशन भी कम है अच्छा जी और पहले वालों से इसकी फ्यूल एफिसेंसी भी बढ़ गई है अच्छ तो सर अपने डिलर सिप का एड्रेस और अपना कुन्टेक्ट नंबर और बतादो सर सर हमारी डिलर्शिप और अब्रों कॉटो मोबाई है जी जी रोड विवानी जी सर और मेरा कुटक्ट नंबर है 8053 जी सर ट्रिपल नाइन ट्रिपल सेवन जी जिस भी किसार भाई को जो भी एक्टर के बारे में जॉंडियर के बारे में जानकारी लेगी है वो मुझसे कॉंटेक्ट कर सब्सक्राइब